प्रभु पद पंकज नावहि सीसा, गरजहि भालु महाबल कीसा। देखि राम सकल कपि सेना, चितहि कृपा करि राजीव नैना। राम कृपा बल पाई कपिंदा, भय पुछ पुछ जुत मानहु गिरिंदा। हरसि राम तब कीन पयाना, सगुन भय सुंदर शुभ नाना। जासु सकल मंगलमय कीति, तासु पयान सगुन यह नीति। प्रभु पयान जाना बैदेही, फिरकि बाम अंग जनु केहि देही। जोई जोई सगुन जानकी होई, असगुन भय भयहु रावण सोई। चला कटकु को बरनय पारा, गरजहि बानर भालु अपारा। नाख नख आयुध गिरि पादप धारी, चले गगन मही इच्छाचारी। के हरिनाद भालु कपि करही, डगमगहि दिग्गज चिकरही। एहि विधि जाय कृपा निधि उतरे सागर तीर। जह तह लागे खान फल भालू विपुल कपि बीर। सियापति रामचंद्र की जय। मंगल भवन अमंगल हारी, कबहु सुदशरथ अजर बिहारी। मंगल भवन अमंगल हारी, कबहु सुदशरथ अजर बिहारी। अर्थात प्रभु के कमलवत चरणों में मस्तक झुकाकर वे महाबली रीछ बांदर गरजने लगे। श्री राम जी ने अपने सब वानरों की सारी सेना देखी, फिर उन्हें कृपा दृष्टि डाली। फिर तो राम जी की कृपा बल को पाकर सब बानर ऐसे हो गए मानो पंख सहित पर्वत हैं। तब राम जी ने प्रसन्न होकर मगन किया और उनके अनेक प्रकार से शुभ सुंदर शुभ सुकल हुए शकुन हुए। जिनका यश मंगलमय है उनके पयान में शकुन होगा शकुन होगा। यह एक नीति है। प्रभु जी का गमन करना सीता जी ने जान लिया, तब उनके बाएं अंग फड़कने लगे। जो जो सगुन सगुन जानकी को हुए वे अपसगुन रावण को हुए। सेना चली, उनका वर्णन कर पा, कौन पा, पार पा सकता है। वानर और रीछ की संख्या अपार थी और वे गरज रहे थे। नख ही उनके आयुध थे। वे पर्वत और वृक्ष धारण करने वाले वानर वानर भालू आकाश और पृथ्वी पर इच्छानुसार चलने लगे। भालू और बानर सिंहनाद करने लगे, जिससे दिग्गज डगमगाने और चिघाड़ने लगे। इस प्रकार कृपा सिंधु श्री राम जी समुद्र के किनारे जाकर उतरे और जहां तहां बहुत से रीछ और वीर वानर फल खाने लगे।